चलो बच्चा एक और नया सम मिडल टर्म स्प्लिटिंग और जो है कौन सा तो आप बोलोगे रूट वाले सम तो बच्चा रूट वाले जो सम है उसमें बस थोड़ा ध्यान ज्यादा रखना है बाकी कुछ टाफ नहीं है x square minus 3 root x minus x तो यह हमारे सम में information दिये हुई है first of all हर बार की तरह इसमें हम क्या लिखेगे standard form में लिखेगे तो अच्चा लिखना शुरू करते हैं ax square plus bx plus c तो यह हमारा standard form ready हो गया आप बोलोगे sir यहाँ पर x square का coefficient a x square का coefficient a और यहाँ पर c यह दोनों को multiply करते हुए आपका जो answer आएगा वो middle term आपको लाना है उसको addition और subtraction करके तो बच्चा बस यही logic यहाँ पर ध्यान में रखना है हमारा x square जो है वो 1 है जो constant term है वो 6 है तो यह हो जाएगा 6 यह point clear है जैसे बच्चा यह clear होता है तो अभी आप बोलोगे sir हमें root 3 लाना है root 3 तो आप back of mind बोलोगे sir इसके factor तो निकल जाएंगे क्या तो आप बोलोगे sir इसके factor निकलेंगे 2 into 3 अब बच्चा यह हर बार मैं बोलता हूँ इसमें भी बोल रहा हूँ आप थोड़ा ध्यान रखना यह थोड़े थोड़े लाजिक जैसे मैं root 3 plus root 3 बोलूँ तो आप बोलोगे sir 2 root 3 आप बोलोगे sir 4 root 3 plus root 3 तो आप बोलोगे 5 root 3 आप बोलोगे sir 5 root 3 plus root 3 तो आप बोलोगे sir 6 root 3 आप बोलोगे 7 root 3 plus 3 root 3 तो आप बोलोगे 10 root 3 ये समझ मैं आ रहा है इसमें कोड़ डाउट नहीं होना चे यह बहुत बार से मैं यह समझा रहा हूँ, पिछले सारे वीडियो में मैं बोल रहा हूँ, सेम वे बच्चा, यहां पर root 3 into root 3, तो आप बोलोगी 3 होगा, सेम वे root 2 into root 2, multiply करोगे तो 2 हो जाएगा, root 5 into root 5 हो जाएगा क्या, तो 5 हो जाएगा, क्योंकि इसका ही हमें inverse यहां apply करना है, यहां 3 दिया हुआ है, तो बच्चा बोलेगा, सर 3 की जगा लिखो root 3 into root 3, बस इसको अब arrange करने की बारी आई, तो यहां पर हम क्या करेंगे, यहां minus चाहिए, क्या चाहिए, minus, तो हम लिखेंगे, 2 root 3 plus root 3, तो आप बोलोगे, सर 3 हो जाएगा, यहां मैं minus add कर दिया, 2 root 3 में से 1 root 3 जाएगा, तो बचेगा root 3, क्या बचेगा बच्चा, root 3, तो बस बच्चा, यही तो apply करना है, हमें x square, यहां पर हम करेंगे, तो 2 root 3, यहां पर x plus, आप बोलोगे, root 3, x minus 6, तो यह बच्चा, हमारा point हो गया, अब common निकालने की बारी, यहां से और यहां से, तो बच्चा, आप क्या करेंगे, तो यहां पर जो धियान में रखना है, यहां से x common निकलेगा, यहां पर x minus 2 root 3 common, तो हमने यह लिख दिया, अब यहां पर इसका 6 का थोड़ा सोचना पड़ेगा, तो 6 के लिए बच्चा, हम यहां ready already, देखो, यह इसके factor हो सकते हैं, जहां से common क्या निकलेगा, तो root 3 निकलेगा, 6 की जगा बच्चा, हम क्या लिख सकते हैं, 2 into root 3 into root 3, तो यह root 3, और यह root 3 common निकल जाएगा, तो बच्चा बुलेगा, यह root 3, यह x, और दूसरा जो ध्यान में रहेगा, बचेगा क्या, 2 root 3, बिच में minus है, तो वही continue करेंगे, तो हमरा answer आ जाएगा, दोनों bracket सेम हो गए, तो यहाँ पे हमने लिखा, x minus 2 root 3, x plus 2 root 3, तो इसके साथ, बच्चा, हमारा यह point अच्छी तरह 47 number का sum खतम हो गया, है बहुत simple, थोड़ी practice की तो जरूरत आपको पढ़ेगे, proper notebook में लिखना तो ज़्यादा समझना हैगा, एक एक सम दो बार calculate करो, बच्चा, हरे एक बार sir बोल रहे, तो आपसे expectation है कि आप करोगे, तो आजाएगा, थोड़ी practice करो, हरे एक बार यह sir point बोल रहे, आपकी दिमाग में वो point आना जीए, मिलते हैं बच्चा, next lecture में नएक point के साथ, फूल वीडियो देखने हैं, तो नीचे description box में इसकी playlist की link मिल जाएगी, proper देख लो, पूरी sequence wise मिलेगी, तो आपको बहुत easy रहेगा, मिलते हैं next lecture में नएक point के साथ,